भारत माता की भारत माता की बिहार के स्वाभिमाने और महंती भाई बहन आप सभे के परनाम अन्नदाता महनत कस किसान भाई लोग के इदान के कटोरा कहल जाए गरवशाली धर्ति के हम नमन करतानी माम मुंडेश्वरी ताराचंडी माता के इपावन भुमी पर रौवा सब के अभिनन्दन करतानी बिहार के मुख्य मंत्री इत्यक्षण बाई मुके साहनी जी भाजपा साउसत बाई छेदी पासवान जी और मेरे प्यारे भाई और बैनों साथियों फाली में बिहार ने अपने दो सपुतों को खोया है जिनों ने यहां के लोगों को दसकों तक सेवा की है मेरे करीबी मित्र गरीबों दलीतों के लिए अपना जीवन समर्पित करने वाले और आखरी समय तक आखरी सांस तक मेरे सांस रहने वाले राम बिलास पासवान जी उन्हें मैं अपनी स्रत्धानली अर्पित करता उसी प्रकार से बाबू रगोंस प्रसाथ सींजी ने भी गरीबों के उत्थान के लिए निरंतर काम किया वो भी अब हमारे बीच नहीं है मैं उन्हें भी अपनी आधर पुर्वक सर्धानली अर्पित करता हूँ साथियों आज रोहतास के साथ साथ आसपास के अन्य जिलों के साथी भी यहां आए है तक्रीक के माध्यम से भी काफी साथी और एंडिये के उमीदवार हमारे साथ जुड़े हैं मैं आप सभी का अभिनंदन करता हूँ भाई और बहनों सबसे पहले तो मैं बिहार के लोगों को बधाई देना चाहता हूँ बधाई इस बात के लिए कि बिहार के लोग इतनी बड़ी आफ़दा का दटकर मुकाबला कर रहे हैं कोरोना महमारी से बचने के लिए तेजी से जो फैसले लिए गए हैं जिस तरह बिहार के लोगों ने काम किया नितिज जी के नेत्रुत्व में एंडिय सरकार ने काम किया उसके नतीजे आज दिख रहे हैं दुनिया के बड़े बड़े अमीर देशों की अहलत किसी से भी छिपी नहीं है अगर बिहार में तेजी से काम न हुआ होता तो ये महमारी न जाने कितिने साथियों की हमारे परिवार जनों की जान ले लेती कितना बड़ा हाहा कार मचता इसकी कोई कलपना भी नहीं कर सकता लेकिन आज बिहार कोरोना का मुकाबला करते हुए सारी सावधानियों के साथ लोग तंत्र का परवम मना रहा है साथियों मैंने बिहार के बहुत से लोगों के साथ करीब से काम किया है उनसे बहुत कुछ सीखा भी है एक बात जो बिहार के लोगों में बहुत अच्छी होती है वो है उनकी स्पस्टता कभी बिहार के लोग कन्फूजन में नहीं रहते किसी ब्रह्म में नहीं रहते मैं और एक बदाई भी देना चाहता हूँ बिहार के लोगों को ये बदाई इसलिए देना चाहता हूँ क्योंकि चुनाव के इतने दिन पहले ही उन्होंने अपना स्पस्त संदेश सुना दिया जितने सर्वे हो रहे हैं जितनी रिपोर्ट आ रही है सब में यही आ रहा है बिहार में फिर एक बार NDA सरकार बनने जा रही है लेकिन मेरे बिहार के प्यारे भाई ये भेनों हर चुनाओं में ऐसा भी होता है जब कुछ लोग प्रम फैलाने के लिए एक दो चहरों को अचानक बड़ा दिखाने लग जाते हैं कभी किसी नई शक्ति के उपरने की बाते फैलाई जाती हैं लेकिन इसका मतदान पर कोई असर नहीं पड़ता है बिहार का मतदाता तो इतना समझदार है कि वो ब्रम फैलाने वालों की हर कोशिश को खुद ही नाकाम कर रहा है बिहार के लोगों ने मन बना लिया है बिहार के लोगों ने ठान लिया है कि जिनका इतिहास बिहार को बिमारू बनाने का है उन्हें आस पास भी नहीं फटकने देंगे बाई बहनी लोगन बारत के दिल बाटे बिहार बारत के सम्मान बाबिहार बारत के स्वाबिमान बाबिहार भारत के सुस्कार बाबिहार आजादी के जैगोस बाबिहार संपुर्ण क्रांति के संखनात बाविहार आत्मा दिर्भर भारत के पर्चंबा बिहार देश के सुरक्षा हो या देश के विकास बिहार के लोगन सबसे आगे रहलन बिहार के सपूत गलवान गाटी में तिरंगा के खातीर शहीद हो गई लेकिन भारत माता के माथा ना जुके देले पुलवा मा हमले में भी बिहार के जवान शहीद भाई लें हम उनके चरान में सीज चुकावतानी सद्धान्जली देवतानी बिहार अब विकास की और तेजी से बड़त बात है अब बिहार के कोई बिमारू बेबस राज्यन नहीं कह सकत लालतेन के जवाना गईल पिछले छर सालन में बिजली के खपाथ तीन गुना बढ़ गईल बाते भाई और बैनों अंदेरे से उजाले की और बढ़ना इसी को कहते है बिहार के लोग भूल नहीं सकते वो दीन जब सूरज डलते का मतलब होता था सब कुछ बंद हो जाना ठपड़ जाना आज बिजली हैं सडके हैं लाइटे हैं और सबसे बड़ी बात वो माहोल है जिसमें राज्य का सामान्य नागरी बिना बिना डरे लह सकता है बिना डरे जी सकता है वो दिन जब सरकार चलाने वालों की निगरानी में दिन दाड़े जकेती होती थी हत्याय होती थी रंगदारी बसुली जाती थी वो दिन जब घर की बिटिया गर से निकलती थी तो जब तक वापस ना आ जाएं माता पिता की सांस अठकी रहती थी जिन लोगों ने एक एक सरकारी नोकरी को हमेशा लाखों करोडों रुपिय कमाने का जरिया माना जिन लोगों ने सरकारी नियुक्तों के लिए बिहार के नवजमानों से लाखों की रस्वत खाई वो फिर बढ़ते हुए बिहार को ललचाई नजरों से देख रहे हैं आज बिहार में पीड़ी भले बदल गई हो लेकिन बिहार के नवजमानों को ये याद रखना है कि बिहार को इतनी मुष्टिलों में डानले वाले कौन थे साथियों 2014 में केंद्र में सरकार बनने के बाद जितने समय बिहार को डबल इंजिन की ताकत मिली राज्य के विकास के लिए और ज़्यादा तेजी से काम हुआ है बिहार को जो प्रदान मंत्री पैकेज मिला था उस पर काम की रफ्तार भी तेज गती से आगे पड़ रही है कोरोना के इस समय में भी गरीबों को सर्वोच प्रात्विक्ता देते हुए एंडिये सरकार ने काम किया है जहां कभी गरीब का राशन राशन की दुकान में ही लूटा जाता था वहां कोरोना काल में गरीबों को मुप्त राशन गर पहुचाया गया है गरीब भुखा न सोये त्योहार ठिक से मना सके दिवाली और छट पुजा ठिक से मना सके इसके लिए मुप्त अनाज की व्यवस्ता भी की गई है इसी कोरोना के दौरान करोडों गरीब बहनों के खाते में सीधी मदद भेजी गई मुप्त गैस सिलिंडर की व्यवस्ता की गई शहरों में जो रहेडी ठेला चलाने वाले साती हैं उनके लिए भी बैंकों से आसान रूण सुनिश्चित कराया जा रहा है ताकि वो अपना काम फिर सुरू कर सके आगे बढ़ सके साथियों देश जहां संकट का समाधान करते हुए आगे बढ़ रहा है ये लोग देश के हर संकल्प के सामने रोड़ा बन कर खड़े हैं देश ने किसानों को बिचोलियों और दलालों से मुक्ति दिलाने का फैसला लिया तो ये बिचोलियों और दलालों के पक्षमे खुल कर मैदान में है मंदी और MSP का तो बहाना है असल में दलालों और बिचोलियों को बचाना है याद कीजिए लोग सभाच चुनाओ से पहले जब किसानों के बैंक खाते में सीधे पैसे देने का काम शुरू हुआ था तब इन्होंने कैसे कैसे ब्रह्म फ्रलाया था जब देश की रक्षा के लिए राफेल विमानों को खरीदा गया तब भी ये बिचोलियों और दलालों की भाषा बोल रहे थे साथियों आज देश की जनता देश के किसान देश के नवजवान देख रहे हैं कि इन लोगों के लिए देश इत नहीं दलालों का हित जादा महत्वपून है इसलिए जब जब बिचोलियों और दलालों पर चोट की जाती है तब तब ये तिल मिला जाते हैं बौखला जाते हैं आज हालत ये हो गई है कि लोग बारत को कमजोर करने की साजी सरच रहे लोगों का साथ देने से भी नहीं हीच की चाते आप मुझे बताएए जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 हटने का इंतजार देश बरसों से कर रहा था या नहीं ये फैसला हमने लिया एंडिय की सरकार ने लिया लेकिन आज ये लोग इस फैसले को पलटने की बात कर रहे हैं ये कह रहे हैं कि सक्ता में आए तो आर्टिकल 370 फिर लागू कर देंगे और और इनका दूसरा हस देखिए इतना कहने के बाद भी ये लोग बिहार के लोगों से बोट मागने की हिम्मत दिखा रहे हैं जो बिहार अपने बेटे बेटियों को सीमा पर देश की रखवाली के लिए भेचता है क्या ये उसकी भावना का पान नहीं है मैं जवानों और किसानों की भूमी बिहार से इन लोगों को एक बात एकदम पस्थ कहना चाहता हूँ ये लोग जिसकी चाहें मदद ले लें देश अपने फैसलों से पीछे नहीं हटेगा भारत अपने फैसलों से पीछे नहीं हटेगा भाई और बेहनों इन लोगों को आपकी जरुरतों से कभी सरोकार नहीं रहा इनका ध्यान रहा है अपने स्वार्थों पर अपनी तिजोरी पर यही कारण है कि बोजपूर सहीत पूरे बिहार में लंबे समय तक बिजली सड़क पानी जैसी मुल्च सुविदाओं का विकास नहीं हो पाया हालत यह थी कि कैमूर में जिस दुर्गावती सिंचाई परियोजना का सिलान्यास बाबू जग्जिवन राम जी ने सत्तर के दसक में किया था सत्तर के दसक में वो इतने वर्षों में भी पूरी नहीं हुई थी इस काम को NDA सरकार ही पुरा कर रही है साथियों बिहार के विकास की हर योजना को अटकाने और लटकाने वाले यह लोग है जिन्होंने अपने पंदरा साल के शासन में लगातार बिहार को लूटा बिहार का मान मर्दन किया आपने बहुत विश्वास के साथ इन्हें सत्ता सौपी थी लेकिन इन्होंने सत्ता को अपनी तीजोरी भरने का माध्यम बना लिया जब बिहार के लोगों ने इन्हें सत्ता से बेदखल कर दिया नितिश जी को मोका दिया तो यह बौकला गए जो बात मैं बता रहा हूं इसको जड़ा बारी की से समझने की कोशिश कीजिए जब उनको सत्ता से बेदखल किया गया तो यह लोग बौकला गए उनके अंदर एक गुस्सा आया जहर भर गया इसके बात दस साल तक इन लोगों ने दिल्ली में यू पिए की सरकार में रहते हुए बिहार पर बिहार के लोगों पर अपना गुस्सा निकाला और मुझे याद है मैं भी गुजरात का मुख्यमंत्री था नितिज जी बिहार के मुख्यमंत्री थे और जब हम बारत सरकार की मिटिंगों में जाया करते थे नितिज जी बार बार उनको कहते थे कि आप बिहार के काम में रोडे मटत काईए बिहार के राजनीति का अखाड़ा दिल्ली को मत बनाईए लेकिन दस साल तक यू पिए सरकार में बैठे लोगों ने जिसको टाइट चावी करने के लिए बिहार के लोग पहुँचे हुए थे वे पराजय के गुस्से में नितिज जी को ये काम नहीं करने देते थे दस साल बरबाद कर दिये नितिज जी के बाद में अठारा महिने क्या हुआ ये मुझे कहने की जरूरत नहीं है आप बली भाती जानते हैं इन अठारा महिनों में परिवार ने क्या क्या किया कैसे कैसे खेल किये कौनसी बाते अख़बारों में च्छाई रहती थी कौनसी बाते टीवी वालों को भाती थी ये बाते मुझे कहने की जरूरत नहीं है बिहार और देश के लोगों से छीपा नहीं है जम नितीजी इस खेल को बाब गए ये समझ गए कि इन लोगों के साथ रहते हुए बिहार का भला तो छोड़िये बिहार और 15 साल पीछे चला जाएगा तो उन्हें सत्ता छोड़ने का फैसला लेना पड़ा साथियों बिहार के लिए बिहार के उजबल भविश के लिए हम फिर एक बार नितीजी के साथ आए साथियों 2014 में प्रधान सेवक बनने के बाद यह आँकणा लोगों को याद नहीं आ रहा है बिहार में याद कराना पड़ेगा मुझे नितीजी के साथ कंदे से कंधा मिला कर काम करने के लिए सिरिप तीन-चार साल का ही मोका मिला है बाकी तो यूपिये के साथ संगर्ष करने में बिहार का टाइम गया है लेकिन इन तीन-चार वर्षों में भी कहीं पर तीन-चार गुना काम किया कहीं पर पाँच गुना तेजी से काम किया गया है साथियों आज NDA के सभी दल मिलकर आत्म निरफर आत्म विश्वासी बिहार के निर्मान में जुटे है बिहार को अभी भी विकास के सभर में मीलों आगे जाना है नई बुलंदी की तरफ उडान भरनी है बीते वर्षों में बिहार के गरीब दलीत वंचीत पिछडे अती पिछडे आदिवासी उन सद तक वो सुविदाय पहुँचाने का प्रयास किया गया है जिने पाना कभी बहुत मुश्किल होता था आज उसको अपना पक्का घर बिना किसी भेदभाव के मिल रहा है आज वो भी संपन्न परिवारों की तरफ गैस चुले पर खाना बना रहा है आज उसके घर में भी सौचालय की सुविदा है आज उसके बच्चे भी बिजली की रोशनी में पढ़ाई कर पा रहे है आज वो बिमार होता है तो उसके पास पांच लाख रुपिय तक मुप्त इलाज की सुविदा है साथियों सुद्ध पीने के पानी की क्या स्तिती थी ये बिहार की बेहनों बेटियों से बहतर कौन समझ सकता है आज जल जीवन मिशन से हर गड़ जल पहुँचाने का काम तेजी से चल रहा है इस मिशन का लाप यहां इस खेत्र में रहने वाले हमारे आदिवासी भाई बेहनों को भी होगा उनके घर में भी पाईप से पानी पहुचेगा साथियों हमारे यहां गाओं के घरों के स्वामित्व को घर का मालिक कौन है उसका स्वामित्व किसके पास है इन बातों को लेकर हमेशा बहुत बड़ा सवाल रहा है गाओं की जमीन इन जमीनों पर गर पुर्खों के बनाए घर इन में बर्सों से जो जो लोग रहते रहे हो लेकिन सरकारी दस्तावेजों में इनका अस्तित्व ही नहीं रहता ऐसे में अक्सर दो चार फूट को लेकर हर घर के साथ दूसरे का विबाद चलता रहता है रिस्तेदारों में विबाद चलता रहता है गाओं में जंगड़े होते रहते हैं मार पिटा ही होती है कभी कभी मौत बुला ली जाती है इन जमीनों पर इन गरों पर मैं बिहार के हर गाओं के नागरिक से बात विशेस रुप से कहना चाहता हूँ इन गरों पर आज जो उनके गरों के पास कागजनों कोने कारण बैंकों से कोई कर्ज भी नहीं मिलता है बारत के गाओं में रहने वालों की इस दिक्कत को दूर करने के लिए केंद्र सरकार ने स्वामित्व योजना की शुरुवात किये इस योजना में सब कोच टेक्नलोजी के माध्यम से हो रहा है टेक्नलोजी कर रही है ड्रोन की मदद से गाओं के घर घर की मैपिंग उसको ना पाजा रहा है मैपिंग कराई जा रही है सारी कारिवाई के बाद गाओं के लोगों को हरे एक नागरिक को उनके घर का उनकी जमीन का स्वामित्व कार दिया जा रहा है भारत के छे राज्यों में ये योजना पाइलोट के रुपे शुरू हो गई है कुछ दिन पहले बाबु जैप्रकाद नाराण जी की जैनती के दिन एक लाख लोगों को स्वामित्व कार दिये गए है बिहार में चुनाओ के बाद एंडिये की सरकार बनने के बाद बहुत जल्द इस योजना को यहाँ पर भी शुरू किया जाएगा बिहार के गाउं के हर नागरिक को इसका बहुत बड़ा लाब मिलने वाला है यहाँ के नवजवानों को लाब होने वाला है गर के स्वामित्व कार पर गाउं का नागरिक भी बैंकों से बहुत आसानी से रून ले सकेगा कोई दिक्कत नहीं होगी यह स्वामित्व कार आपके जीवन में एक नई निश्चिंता लेकर आएगा साथियों सुविदा के साथ साथ बिहार के सभी वर्गों को अधिक से अधिक अवसर देने के लिए ठोस प्रयास किये जा रहे हैं दलीतों, पिछडों, आधिवास्चियों को मिलने वाले आरक्षण को अगले दस साल तक के लिए बढ़ा दिया गया है उसी प्रकार से समर्ण समाज में जो अनामत से आरक्षण से वंचित थे उसमें जो गरीर है, उनको दस प्रतिशत आरक्षण देने का अन्दिने भी हमारी सरकार ने किया है यही नहीं सरकारी भरती प्रक्रिया में जो सुधार किये जा रहे हैं उसका भी लाब बिहार को मिलना तय है इस छेत्र के भी बहुत से युआ एंट्रेंस एक्जाम के लिए बड़े शहरों का रूप करते हैं बार बार होने वाली परिच्छाओं के कारण युआ साथियों का समय उर्जा और धन तीनों बरबाद होता था अब देश में अधिकतर प्रतियोगी परिच्छाओं के लिए कॉमन एंट्रेंस तेस्की सुविदा मिलने से युआ साथियों की परिशानी कम होगी एक ही अग्जाम से सरकार के अनेक नोकरी के दरवाजे खुलेंगे साथियों एक और बड़ा प्रियास किया जा रहा है मात्रु भासा में सिख्छा को लेकर अभी हमारे डॉक्टर जैस्वाल जी जब मैं आया बड़े विस्तार से इसका वर्णन कर रहे थे और ये काम जब मैं कह रहा हूँ मैं कहता हूँ मन बुद्धि कर्ब से मैं स्वर्गिया आदर्निया करपुरी ठाकोर साहाब को आदर पुर्वक्सर धान्जली भी देता हूँ आज वो जहां भी होंगे हमारी सकल्पना से वो हम पर आशिरवाद बरताते होंगे भाईयो बहनो देश की सिक्षा विवस्ता में तो बिहार का गवरवशाली इतिहास रहा है राष्टिय सिक्षा निती से प्रेना लेते हुए अब कोशिस होगी मेडिकल एंजिनियरिंग समेथ सभी तकनिकी कोर्सिस को भी मात्रू भाषा में पढ़ाने की शुरुवात की जाएगी उसके कारण अंग्रेजी के अभाव के कारण गाउं का, गरीब का दलीज का, पीडीज का, बच्चा उसका आप डॉक्टर बनने का सपना पूरा होगा इंजिनियर बनने का सपना पूरा होगा ये बहुत बड़ा नेड़ाय हम करने जा रहे और मैं बिहार भाजपा को बधाई देता हूँ तो उन्होंने अपने चुनावी मैनिफेस्टों में इस महत्वपुन कारिकम की गोशना की है साथियों बिहार में स्वरोजगार के अवसरों के लिए भी नियंतर प्यास किया जा रहा है आज मुद्रा योजना से गरिवों को महिलाओं को युवा उद्यमियों को दुकानदारू को बिना गरंटी का रण मिल रहा है गावों में जो उद्यमी दिदियां के समू है उनको भी बैंकों से मिलने वाली सुविदा अब बढ़ाई गई है आज छोटे किसानों मचुवारों पशुपालकों सभी को किसान क्रेडिट कार दिया जा रहा है